नमस्कार दोस्तों मैं हूँ सदोशन का वर मैं आपका स्वागत करता हूँ हमारी यूटूब चैनल पे जिसका नाम है बैंक बेंचेस आफ स्टॉक्स दोस्तों आजके इस वीडियो में हूँ नाम है बैंक नीफटी के कल के दिनके मेरे स्टॉक स्टॉक्स दोस्तों इस वीडियो में जोभी घिसकुशन के वाले हैं पूरा का पूरा जो है सिर्फ और सिर्फ educational purpose के लिए हैं मैं इसमें से कोई भी script को या फिर stock को या फिर index के किसी भी level पे आप लोगों को recommend नहीं करूँगा trade करने के लिए इन्हें सिर्फ और सिर्फ आप लोग जो है अपने educational purpose के लिए use करिएगा और मैं severe register research analyst नहीं हूँ और अब लग कोई भी investment करने से पहले अपने financial advisor की सला जो है वो जरूर लीजिए तो आईए यहां पर शुरुआत करते हैं मैं आज के इस educational वीडियो दोस्तों वीडियो को यहां पर शुरुआत करेंगे जो भी levels कल हम लोको ने discuss किये थे उसके analysis के साथ मैं शुरुआत करेंगे यहां पर bank nifty के साथ में दोस्तों bank nifty में आज हम लोगों को बहुत बड़ा gap down opening देखने को मिला था जो कि हम लोगों ने अल्रड़ी Friday की वीडियो में discuss किया था कि क्यों हम लोगों को यहां पर बड़ा move आज के दिन में देखने को मिल सकता है मैंने मिड़के आपकी कुछ quantity भी यहां से जो है 17 रुपए में ली थी जिसने आज almost 350 का हाई लगाया था यानि कि जो हमारा technical analysis था उसे support करने के लिए हमारे पास में बहुत ही अच्छा गासा news का support भी आज के दिन में देखने को मिला था और sharp wall देखने को मिला था अगर bank nifty के साथ में बात करेंगे तो 50703 का हमारा magical level 4 था हर वीडियो में हम लोग discuss करते कि level 4 जो होता है nifty bank nifty के साथ में वो एक बहुत अच्छे support के तौर पे काम करता है और एक reversal का opportunity हम लोगों को यहां पे देखने को मिलता है निफ्टी ने भी morning में fall दिखाया था थोड़ा सा हम लोगों को दिखा रहा था हमें market recover हो रहा है लेकिन इस level को breakout नहीं दे पाया था resistance create हुआ था magical level 4 को और यहां से काफी एक शांदर fall हमें देखने को मिला था PE side में बहुत अच्छे profits आज हमें देखने को मिले थे यानि कि दोस्तों इन levels के साथ में हमारी जो accuracy है वा बरकरार है और मेरी कोशिश रहेगी सा ऐसे ही maintain रखने की अगर आप लोग चैनल पे नए हैं तो ऐसे ही लाइनिंग वीडियो के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने अपना टेलिग्राम का लिंक दे करके रखा हुआ है जहां पे आप लोग मुझे लाइफ मार्केट के अपने लाइफ मार्केट की जो सेट अपस है वो आप लोगों के साथ में डिसकस करते रहता हूं तो उसका लाब आप लोग कंप्लेट्ली फ्री आफ कॉस्स में उठा सकते हैं अकाउंट ओपनिंग भी फ्री है वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने अकाउंट लिंक जो है वो देखर के रखा हूँ इसके बाद में वीडियो में आगे जाकर के हम लोग डिसकस करते हैं स्टॉक्स के बारे में जो के लिस्टर है फ्यूचर और आप्शन्स में लेकि दोस्तों वो सीधा टिप्स में आ रहा था इसलिए हम लोगों ने उस सीरीज को कुछ दिनों के लिए पॉस करके रखा हुआ है अगर आप लोग स्टॉक अप्शन्स पे भी ट्रेड करता है तो मैंने अपनी स्टॉक अप्शन वाली स्ट्राटेजी बहुत डीटल में स्क्रीनर के साथ में योडूपे फ्री अफ्कॉस में डिसकस करके रखी हुए है उसका लिं में और अपर माचिकलनिस के बारे में पहले बात करते हैं रिवबाद के साथ में दूस्टम चैस त्यारे पहले पहले पर जो हômुइम्नेल पर तकक्न की analysis के basis पे कुछ news है यहाँ पे कुछ global sentiments है जिसे हम लोग logically यहाँ पर discuss करने वाले कि उसका क्या-क्या impact हम लोगों को markets पर देखने को मिल सकता है साथ में mid cap का मैंने सुबह आप लोगों के साथ में logic किया था कि mid cap का index सबसे ज्यादा क्यों गिरता है जब compare to nifty and back nifty वो भी आज की वीडियो में discuss करेंगे पहले तो यहाँ पर शुरूबात करते हैं nifty के साथ में दूस्तों nifty के साथ में हाल फिलाल में हम लोगों को एक हलका सा support जो यहाँ पर दिखाए दे रहा है यहाँ पर इस time पर जब market trade कर रहा था तो market में news आ गई थी कि US, Iran और इस्राइल के बीच में बात कर सकता है यह जो भी लड़ाई वाला मामला चल रहा है इसको ले करके थोड़ा सा positive market में देखने को मिलाता सुरी, अब देखिए दूस्तो, market में जो भी panickness हम लोगों को देखने को मिल रहा है यह फिर साथ देखने को मिल रहा है उसके पीछे पहली बात तो लोगों को बहुत सारा confusion है वो भी यहाँ पर clear करना चाहूँगा सबसे पहली बात है कि यह panickness अभी हम लोगों कुछ देखने को मिल रहा है यह इसराइल का और इरान का जो war है इसके वज़े से देखने को मिल रहा है ग्लोबली दोनों ही country इसको बहुत सारे support जो है वो देखने को मिल रहा है वह दोनी country अपने जो moves है उनको justify करने के कोशिश कर रहे है अब technically हम लोग इतने strong नहीं है कि वो सारे debates में हम लोग चले जाए लेकिन मेरी हिसाब से अगर US दोनों के बीच में कुछ करता है बातचीत इसके वज़े से अगर यह लड़ाई जो शुरू होने वो नहीं होती है तो कल मेरी हिसाब से अपना जो market है थोड़ा सा उपर के side में जा सकता है अभी मेरा intraday वाला view है कल बात नहीं हो सकती है परसो लड़ाई शुरू हो सकते है दो दिन बाद भी हो सकती है तो market का long term में क पहली चीज अब दूसरी चीज क्या है इस चीज का highly impact हमारे markets पे देखने को मिल रहा है वो और की हो जैसे दूसरी चीज यह है कि जिसमें बात शुरू भी हो गई तो भी हमारा market उपर जा सकता है क्यों जा सकता है उसका सब सब पहले आप लोग reason जान लीजिए 2000 जब तक चल रहे रहोगे तो market से FIA का जो भी आप लोग daily data देखते हो उसमें भी आप लोगों को दिखा रहेगा कि FIA का जो है continuously selling दिखाई दे रहे हैं और लेकिन वो 3000 का भी short selling करते है 3000 करोड का तो हमारी DIA उतना buy कर रही है इसका मतलब यह है कि FIA हमारी market सो already पैसा जो है वो withdraw कर रही है और हमारी जो DIA है हमारी जो institutions है वो इतने powerful है कि वो लगातार तीन साल से buying कर रहे है इसका मतलब क्या है कि हमारी जो market से वो धीरे धीरे जाकर के independent बन रही है किसी भी बाहरी country में जो भी impact हो रहा है उसका impact directly हमारी markets पे हो ऐसी हमारी markets अभी रही नहीं है तो हलका सा अगर यहा से हो जाता है तो फिर market में हम लोगों को move तेकने को मिल जाता है फिर आप लोग कहोगे कि फिर market हमारा क्यों गिरना है तो उसका reason क्या होता है दोस्तों हम जिस किसी भी country के साथ में हमारे business होते हैं हम अपनी कुछ products को वहाँ पर export करते हैं import का तो चलो बाता लगा import ये country से न दूसरी companies के साथ में काम कर ये उसकी performance जो है खराब हो जाती है रीजल्स खराब हो जाते हैं और profit ना होने के डर से company loss होने की जासे market में panicness आ जाती है market में short selling आ जाता है इसके बाद में जो दूसरा चीज बहुत लोगों के साथ में गलत फिर्मी है जैसे कि bank of England ने अपना rate of interest जो है वो कम कर दिया तो लोगों के लिए बहुत positive news लग रही थी अब अगर सीधा सीधा इसको देखने जाए तो यह positive news है business जो भी है industries है इनको सस्ते दाम में अगर loan मिलेगा तो वहाँ पर उनका कुछ cost saving है वो भी हो जाएगा सस्ते दाम मिल जाएगा profitability भी बढ़ेगा क्यों rate of interest कम किये जाता है तो उसमें से सबसे major एक जो reason निकल करके आ जाएगा वो यह रहेगा कि आपकी जो economy है वो थोड़ी सी slowdown हो रही है unemployment rate जो है वो आप लोगों की यहाँ पर कम हो रहा है आमीन बढ़ रहा है और employment बढ़ाने के लिए आप जो businesses है companies है उनको rate of interest डाउन क से वो देते हैं जिससे employment बढ़ जा सके in short हमारे पास में employment को लेकर के तो अभी तब कोई news आउट नहीं है लेकिन rate of interest डाउन करना मतलब employment जो है वहाँ पे कम हो रही है सो लोग इसे positively लिए जा रहे थे लेकिन यह positive है यह है negative साथ में दोपेहर में जब चल रहा तो चाइना औ और तैवान का जो है अलग से scene हम लोग को फिर से दिखाए दिया था अब जैसे की last time US जो है वो रशिया के साथ में Ukraine वाले जो scene था उस पे busy था अब इस time पे again US busy है तो यह बहुत अच्छी opportunity है चाइना को तैवान को counter down करने की तो यहाँ पे चाइना जो है वह अपनी game खिल है इससे अगीन एक panickness market में आ जाएगी globally और एक news हम लोग को देखने को मिल रहे है बागनला देश के उच्छी वह प्राइम मिनेस्टर है वहाँ भी students के जो protection रहते reservations को लेकर के अब वह भी काफी बड़ा मुद्ध है उसमें हम लोग को नहीं जानागी किस टाइब का reservation चल है तो उन्हें उन्होंने अपना रिजाइन जो है वह करना पड़ा था आर्मी ने पूरा टेक और ले लिया है और वह जो उनकी prime minister है वह इंडिया में आ चुकी है तो यह कई सारे global events जो है वह हमारे market को बहुत जादा volatile बना रहे इंडिया विक्स के अगर बात करेंगे तो इ लोगों को नहीं है लेकिन यह जो kind of सारे mixed वाले news है जो काफी highly impact कर सकते सारी जगाओ पर इसके वज़े से क्या है कि हम लोगों को लोगों को जिस index की आज expiry है जिस index की कल expiry है जैसे कि आज हम लोग analysis कर रहे है तो कल fin nifty के expiry है और उसके एक दिन बाद में हमारी bank nifty के expiry ऐसे level पर आके अगर market ऐसे ऐसे pin अगर लगाना चाहता है तो आप भले ही बहुत अच्छा technical analysis किये है लेकिन यह ups and downs में यह premium को जो है बहुत fast में melt करेगा ऐसे type के अगर moves आ जाएंगे तो इसमें भी यह premiums को बहुत fast में melt करेगा इसलिए पहली चीज़ तो हमारे stock losses बहुत strict टोनची यूजिली हम लोग क्या करते थे जैसे कि यहां से market जा रहे हैं जब तक यहां ना आ जाए हम लोग अपना एसल जो है बहुत नहीं लगा थे लेकिन अब ऐसा सीन नहीं है टाइम डीक अगर हो जाते तो हम लोगों को यहां पर strict stop losses जो है वो यूज करने पड़ेंग कुछ भी negative news आ जाती जैसे कि Israeli bomb डाल दिया इस kind of मतलब बता रहा हूँ कुछ भी news आ जाती तो सीधा dump होने के चांसे भी हम लोगों को बहुत जादा है तो इसलिए बहुत सावधानी के साथ में trade करना होगा आप लोगों ने देखा रहे हैं यहां पे 1200 points 612 points मेरे दोस्त ने 50 10,000 कमा लिए एक लाक रुबे कमा लिए तो देखो दोस्तों सीधा यहां पर चलती train में चलना जो बहुत जादा रिसकी हो सकता until unless आपके पास में अगर यह नहीं है कुछ अच्छा setup नहीं है कुछ valid reason नहीं है इसको C side में फिर P side में जाने कि तो trades को आप लोगों को avoid करना भ process आप लोग के साथ में होने चाहिए जो लोग avoid कर सकते हैं वह मैं कहूंगा कि प्लीज आप ट्रेडिंग जो है तीन से चार देनों के लिए avoid कीजिए market settle होने दीजे बहले आपको एक दो हजार profit मिलेगा लेकिन उसमें risk भी कम हो रहेगा आज की दिन अब मतलब ऐसा दिन रह आपको पता है कुछ समझदारी वाली चीज़े रहती जो अपने आपको हम लोगों को अपने self analysis से सीख लेनी चाहिए कि आपने कितने बार hero zero का trade लिया था और कितने बार success मिला है तो कुछ self analysis होता है वो भी आप लोगों को खरना पड़ेगा अभी फिलहाल के लिए सारे global sentiments म अगरा वो जो है उनका proper complete data हमारे पास में नहीं है at least markets open होने के बाद में 2-3 गंटा अगर हम लोग फ्रोड़ाशा time spend कर लेते तो buying selling कितने आ रही है वो हिसाप से कुछ credit कर सकते तो वो तो हमारे पास में नहीं आया लेकिन Asian markets हमारे सारे ही आज के दिन में negative में close जो है वो होत लेजर लेवल्स काम नहीं करेंगे लेकिन बाकी के लेवल्स आपके चार्ट पर होने चाहिए क्योंकि वो support and resistance का काम करेंगे 23,755, 23,591, 23,406 और 23,265 यहाँ पर अमारे downside के लेवल्स रहेंगे तो 24,030 के ऊपर nifty यहाँ पर bullish हो सकती है 24,192, 24,352, 24,595 और 24,802 यहाँ पर लेवल्स रहेंगे दोस्तों इस वीडियो में जो भी stocks और इंडेक्स के जो भी लेवल्स हम लोगों ने educational purpose के लिए discussion किया हुआ है इसको अगर आप लोगों को live market में paper trading के लिए test करना है तो सबसे बहतर टाइम फ्रेम मैं यूज करता हूँ अपनी personal trading के लिए वो है 5 मिन के ट इस लेवल के ऊपर bank nifty मुझे bullish लग रही है अब obviously चीज है यह मेरा personal view है इस पर trade करना में आप लोगों को recommend नहीं कर रहा हूँ लेकिन अगर आप लोग पेपर trading के लिए इसे use कर रहा है तो पाच मिन के जो हम लोगों की यहां पर candle है वो इस लेवल के ऊपर closing जो है वो देना करता है वहां पर पांच मिन की ताइम फ्रेम की candlestick जो है इसके प्रेफरेंस देता हूँ पांच मिन की candle candle closing के लिए अब दोस्तों यहां पर candle closing कभी के भी बढ़ी हो जाती है जो कि आप लोग वॉल्म देख करके जो है यहां पर प्रेट कर सकते है इस चीज़ पर आप लोग की जो थेरी है इसके basis पे जो भी स्टॉक समलोगों यहां पर डिसकस किये हैं इन स्टॉक्स के साथ में जो हमारा लेवल 3 होता है वह बहुत ही इंपॉर्टन लेवल होता है यहां से रिवर्सल्स हम लोगों को देखने को मिल जाता है साथ में इंडेक्स यानि कि निफ्टी म इंडेक्स कर रहे हैं इन लेवल के साथ में लेवल 4 जो होता है वह बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टन रिवर्सल का लेवल होता है जिसके उपर भी आप लोगों के यहां पर ध्यार रखना जो होता है दोस्तों आप लोगों ने देखा होगा कि आज कंपैर टू निफ्टी मिडक आप निफ्टी में छोड़ obsessive ज्यादा फाल जो हो देखने को मिला था मेरे अप लोगों बता भी दिया था किसका एक music है बहुत चोटा सा सिंपल सा लॉजिक है वह मैं आप लोगों को बता दोगा अब दोस्तिक लीजिए निफ्टी बैक निफ्टी भी जो भी स्टॉक्स ट्रेड करते हैं उनकी कीमती भी बहुत ज्यादा होती है बहुत थोड़ा कम ही मूव करते हैं वह लॉस में रहने दो प्रॉफिट में रहने दो थोड़ा और इनको ट्रेड करने के लिए क्यापिटल बहुत अच्छा कैसा लगता है इसलिए आपके जैसे मेरे जैसे रीटेल ट्रेडर्स जो है यहां पर ट्रेड करना पसंद नहीं करते हैं हमारी इन्वेस्मेंट के लिए जो पसंदीदा सेकिमेंट्स होते हैं वह मिडिकाप वह फिर स्मॉल कैप्स होते हैं पैनी स्टॉक्स हम लोग ट्रेड करते हैं उसका रेजन यह है कि पहली बात तो यहां पर आप लोगों के लिए कैपिटल जो है वह काफी कम लग जाता है इस ताइब का मूव हम लोगों को देखने को मिल जाता है ज्यादातर मिड़केप और स्मॉल कैप से बहुत बड़े इंवस्टर्स भी ट्रेड करते हैं लेकिन ज्यादातर हमारे जैसे लोगों का पैसा होता है वो इनी रीजन के वाजए से मिड़केप और स्मॉल कैप में ज्यादा होता है और अब इस यही रीजन और ऐसा कुछ द्रेड़कों के लिकाव मिडगों काम करने में कंपनी उतीर में काफ़ी इसके एपarilyंदे विए इसको फीयुक्रower्स ल oyun यह दिदू होता है तो यह मिड़ी और बॉर्बॉट स्टॉक्स होते हैं सारे कि सारे अभी फिलाल के लिए तो Indeed मिड़टाप याप स्मॉल के हैं कुछ ऐच Sag सघ्थ काफी ज़्यादा और बॉर्ट स्टॉक्स है तो यह दो को पहले से nifty जो है वो गिरना शुरू हो जाता है या फिर आपका जो small cap है वो गिरना शुरू हो जाता है तब small cap में तो option trading नहीं कर सकते हैं लेकिन mid cap में अभी हम लोगों के पाटन आप लोगों को देखने को मिल जा रहा है ग्लोबल सारी news भी negative है कर अगर breakdown मिलता है तो 49,730 के नीचे bank nifty weak हो सकती है 49,396, 49,121, 48,886 और 48,531 यहां पर हमारे downside के levels रहेंगे तो 49,870 के ऊपर bank nifty bullish हो सकती है 50,106, 50,248, 50,443 और 50,702 यहां पर हमारे downside के levels रहेंगे तो दोस्तों वीडियो में लोग ने discuss किये हैं nifty and bank nifty के कल की दिन के मेरी magical levels कल के दिन की मेरे prediction के साथ में वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद अगर आप लोग चैनल पे नए हैं तो ऐसा ही learning वीडियो के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें इस वीडियो के description box में मैंने अपना telegram का link दे करके रखा हुआ है जहाँ पे अप लोग मुझे live market के updates के लिए जरूर follow करें और सबसे important चीज़ अगर वीडियो को like और comment नहीं किया हुआ है तो जरूर कर दीजिए थैंक्यू सुछ